Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं The Nose by Nikolai Gogol. The Nose ये एक शॉर्ट स्टोरी है जिसे लिखा है रशियन राइटर Nikolai Gogol ने। Nikolai Gogol ने इस शॉर्ट स्टोरी को 1835 टू 36 के दरमियान में पब्लिश किया और उन्होंने इस शॉर्ट स्टोरी को पब्लिश किया लिटरेरी जर्नल the contemporary के अंदर। ये शॉर्ट स्टोरी एक्चुअल में एक सेटायर है ऑन ब्यूरोक्रेटिक लाइफ, यानी कि गोगो ने अपर क्लास को तंजिया अंदाज में इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर डिस्कस किया है। तो चलिए पहले स्टोरी पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसका Analysis करेंगे। इस स्टोरी के तीन पार्ट्स हैं। पार्ट वन स्टार्ट होता है सेंट पीटर्सबर्ग में on March 25। Alcoholic barber Ivan Yakovlevich सुबह सवेरे नाश्ते की टेबल पर आते हैं नाश्ता करने के लिए, जहां पर उनकी बीवी प्रस्कोविया ओस्पेवना उन्हें फ्रेशली कुक्ड यानी ताज़ा बनी हुई ब्रेड देती हैं खाने के लिए। आइवान ब्रेड की स्मेल से बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं और ब्रेड को काटने की कोशिश करते हैं, तो अचानक उन्हें ब्रेड के अंदर कुछ फील होता है। जब वो उसे निकालते हैं तो वो हैरान हो जाते हैं कि वो नाक थी, यानी कि ब्रेड के अंदर किसी की नाक पड़ी हुई थी। वो ये देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। उनकी बीवी प्रस्कोविया उन्हें बुरा भला कहती हैं कि उन्होंने किसी की शेव करते हुए, किसी कस्टमर की शेव करते हुए शायद गलती से उसकी नाक काट दी, जिस पर आइवान को एहसास होता है कि ये नाक किसकी है। वो फौरन से पहचान लेता है कि ये नाक उनके एक कस्टमर कोवलोव की है, जो कि एक अनएम्प्लॉयड सिविल सर्वेंट है और उनके पास हफ्ते में दो दफ़ा शेविंग के लिए आता है। आइवान ये देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है और उन्हें याद नहीं आता कि उन्होंने ये सब क्यों किया, क्योंकि वो खुद भी हर वक्त नशे में रहते हैं, तो उनको याद नहीं आता कि उन्होंने ये सब कब किया। लेकिन फिर भी खौफ के मारे वो जल्दी से नाक को एक कपड़े में लपेटते हैं ताकि वो इसे कहीं दूर फेंक आए, क्योंकि उन्हें डर होता है कि कहीं पुलिस उन्हें पकड़ ना ले। अब आइवान जल्दी से बाहर निकलते हैं ताकि वो कोई प्राइवेट स्पॉट ढूंढें और वहां पर नाक को फेंक दें। आइवान सेंट आइजैक्स ब्रिज पर पहुंचते हैं और वहां पर नेवा रिवर के अंदर नाक को फेंक देते हैं और पुरसकून हो जाते हैं कि अचानक उनकी नजर एक पुलिस ऑफिसर पर पड़ती है जो कि ब्रिज के दूसरी तरफ खड़े होकर उसे देख रहे होते हैं। पुलिस ऑफिसर उसके पास आते हैं और उससे पूछते हैं कि उसने ब्रिज में क्या फेंका या वो यहाँ पर क्या कर रहा है, जिस पे आइवान झूठ बोलता है कि वो किसी आदमी की शेव के लिए जा रहा था तो अचानक इस रिवर पर खड़ा हो गया पानी को देखने के लिए। पुलिस ऑफिसर को फौरन पता चल जाता है कि आइवान झूठ बोल रहा है, जिस पर वो उसे सच बोलने का कहते हैं। लेकिन आइवान सच बोलने की बजाय पुलिस ऑफिसर को रिश्वत में हफ्ते में दो दफा फ्री शेविंग ट्रीटमेंट देने का कहता है, जिस पे पुलिस ऑफिसर इनकार कर देता है क्योंकि वो पहले ही तीन बार्बर से ये रिश्वत ले चुका है। अब वो दोबारा से आइवान से सच बोलने का कहता है, जिस पर आइवान बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और यहाँ पर पार्ट वन खत्म हो जाता है।
Part two. Part two start होता है कोवलोव से, जो कि सेंट पीटर्सबर्ग में यूनिवर्सिटी मजिस्ट्रेट हैं। उनको ये ओहदा रिश्वत पर मिला। वो बहुत ज़्यादा सुपीरियॉरिटी का शिकार हैं, यानी कि वो खुद को लोगों से सुपीरियर समझते हैं और खुद को मेजर कोवलोव बुलवाना पसंद करते हैं। वो बहुत ज़्यादा फैशनेबल ड्रेसेस पहनते हैं ताकि वो खुद को दूसरों से सुपीरियर जान सकें और दिखा सकें। अब एक सुबह कोवलोव उठते हैं तो उनकी नज़र अचानक मिरर पर पड़ती है। वो देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं कि उनके चेहरे से उनकी नाक ही गायब है। वो इस तरह से फ्लैट चेहरा देखकर अपना बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। वो जल्दी से कपड़े पहनते हैं ताकि वो बाहर जा सकें अपने मिसिंग नोज़ को ढूंढने के लिए। वो अपने चेहरे को ढक कर बाहर की तरफ जाते हैं और इधर उधर अपनी नाक को ढूंढने के लिए भागने लगते हैं। रास्ते में उनकी नज़र बहुत सारी जगहों पर पड़ती है और वो अपनी शक्ल को देखकर हैरान हो जाते हैं कि उनके साथ ऐसा भी हो सकता है कि अचानक उनकी शक्ल से उनकी नाक ही गायब हो गई। अब बौखलाहट का शिकार कोवलोव इधर उधर भाग रहे होते हैं कि अचानक उनकी नज़र एक वेल ड्रेस्ड जेंटलमैन पर पड़ती है जो कि बग्घी से निकल रहे होते हैं, यानी कि कैरेज से। वो पर्सन दिखने में काफी हाई रैंक का लगता है। कोवलोव जब थोड़ा और नजदीक जाते हैं तो वो देखकर हैरान हो जाते हैं कि ये हाई रैंक का जेंटलमैन और कोई नहीं बल्कि उनकी अपनी नाक है। और वो ये देखकर गुस्से में लाल पीले हो जाते हैं और खौफ में कांपने लग जाते हैं। अब कोवलोव वहां पर खड़े सोच ही रहे होते हैं कि नोज जेंटलमैन उनके सामने से बग्घी में बैठकर वहां से चली जाती है। कोवलोव भी उसके पीछे भागते हैं। अब वो नोज जेंटलमैन यानी नाक की जो बग्घी या गाड़ी वो एक चर्च के बाहर रुकती है और वो नाक नोज जेंटलमैन उस बग्घी से उतरकर चर्च के अंदर चली जाती है। कोवलोव भी उसके पीछे पीछे जाते हैं। वो उस नाक तक पहुंचने की कोशिश करते हैं ताकि वो उसे समझा सकें कि वो कौन है। अब वो नाक तक पहुंच जाते हैं और उसे बताते हैं कि तुम मेरे ही शक्ल से अलहदा हुई हो और मैं तुम्हें वापस लेने के लिए आया हूँ। वो नाक ये सुनकर बहुत हैरान हो जाती है और वो कहती है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, आप क्या कहना चाह रहे हैं। वो कोवलोव से कहती है कि मेरी अपनी एक पहचान है और आपको देखकर लगता है कि आप किसी लोअर रैंक के हैं और मुझे देखिए मैं तो एक हायर रैंक की हूँ, तो मेरा आपसे क्या ताल्लुक। ये कहकर नोज जेंटलमैन यानी कि नाक वहां से चली जाती है। अब कोवलोव एक बग्घी में यानी गाड़ी पर सवार होकर पुलिस ऑफिसर के पास जाने का सोचते हैं, लेकिन उन्हें पुलिस स्टेशन में पुलिस ऑफिसर नहीं मिलते। तो फिर वो न्यूज़पेपर ऑफिस जाने का सोचते हैं ताकि वो न्यूज़पेपर में ऐड दे सके अपनी गुमी हुई नाक के लिए। अब वो न्यूज़पेपर ऑफिस पहुंचते हैं और वहां क्लर्क से कहते हैं कि वो न्यूज़पेपर में ऐड देना चाहते हैं अपनी गुमी हुई नाक के लिए, जिस पर क्लर्क इनकार कर देता है कि वो ऐसी अजीब चीज़ें अपने न्यूज़पेपर में नहीं छाप सकते, इससे उनके न्यूज़पेपर की रेप्यूटेशन कम हो जाएगी। कोवलोव उस क्लर्क को अपना चेहरा भी दिखाते हैं कि ये कितना अजीब लग रहा है, लेकिन क्लर्क उससे कहते हैं कि आपको किसी डॉक्टर के पास जाना चाहिए, जिस पर कोवलोव पुलिस कमिश्नर के पास वापस जाता है और उससे कहता है कि वो उसकी नाक ढूंढने में मदद करें। जिस पर पुलिस कमिश्नर कोवलोव को बहुत बुरा भला कहता है कि जो हाई रैंक के लोग होते हैं उनकी नाक ऐसे ही उनसे अलग नहीं हो जाती, तो तुम किसी लोअर रैंक के हो इसलिए यहाँ से दफा हो जाओ। ये सुनकर कोवलोव बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं और घर वापस आ जाते हैं। अब वो उसी परेशानी में बैठे होते हैं कि वो पुलिस ऑफिसर वहाँ आता है, वो पुलिस ऑफिसर जिसने आइवान को पकड़ा था ब्रिज के ऊपर। अब वो पुलिस ऑफिसर कोवलोव के पास आते हैं और उसको आकर उनकी नाक वापस कर देते हैं। कोवलोव अपनी नाक को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। पुलिस ऑफिसर कोवलोव को बताते हैं कि उनकी नाक पूरे शहर में इधर-उधर फिर रही थी एक जेंटलमैन की तरह, और वो उसे पकड़कर उनके पास वापस ले आए हैं। कोवलोव अपनी नाक को लेकर डॉक्टर के पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि वो उसकी नाक को वापस उसके चेहरे पर लगा दे, जिस पर डॉक्टर कहते हैं कि ये पॉसिबल नहीं है, तुम ऐसा करो कि इस नाक को किसी कपड़े में लपेट कर बेच दो, क्योंकि ये नाक दोबारा तुम्हारे चेहरे पर नहीं लग सकती। कोवलोव ये सुनकर और गुस्से में आ जाते हैं और वो अपने घर वापस आ जाते हैं। अब नाक की कहानी पूरे शहर में फैल जाती है और लोग बातें बनाने लग जाते हैं। लोग कहते हैं कि हमने नाक को फलां जगह पर देखा, कोई कहता है हमने फलां जगह पर देखा, और इस तरह से लोग इधर-उधर बातें करते जाते हैं और यहाँ पर पार्ट टू खत्म हो जाता है। पार्ट थ्री, अब तीन हफ्ते गुजर जाते हैं कोवलोव की नाक को गायब हुए। एक सुबह कोवलोव उठते हैं तो अचानक उनकी नज़र जब शीशे पर पड़ती है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि उनकी नाक उनके चेहरे पर वापस आ गई है। वो ये देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। उसी दौरान आइवान बार्बर वहाँ पर पहुँचता है और वो भी उनके नाक को देखकर हैरान हो जाता है। जब कोवलोव आइवान की हैरानी देखते हैं तो उनको एश्योरिटी हो जाती है, यानी यकीन हो जाता है कि उनकी नाक सच में वापस आ गई है। उसके बाद वो आइवान को इजाज़त देते हैं कि वो उनके बाल बनाए और शेव करे। बाल बनवाने और शेविंग के बाद वो शहर में निकलते हैं ताकि वो पूरी दुनिया को दिखा सकें कि उनकी नाक वापस आ गई है। उसके बाद वो एक मिलिट्री ऑफिसर को देखते हैं और देख के हैरान होते हैं कि उनकी नाक उस मिलिट्री ऑफिसर के नाक से भी बड़ी है। और इस तरह वो शहर में इधर-उधर फिरते और खुश होते हैं कि किस तरह से उनकी नाक वापस आ गई है। और राइटर पार्ट थ्री को ये कहते हुए ख़त्म कर देते हैं कि ज़िंदगी में बेतरतीबी तो है ही, तो हो सकता है ऐसी अजीब चीज़ें हमारे साथ भी कहीं ना कहीं होती हों। और यहाँ पर ये स्टोरी कंप्लीट हो जाती है, The Nose. Analysis में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे title of the story. Story का टाइटल है The Nose.
अब नोज इस स्टोरी के अंदर दो चीज़ों को रिप्रेजेंट कर रहा है। नंबर वन पर अब्सर्डिटी और इरेशनैलिटी। ये टोटली इलॉजिकल है कि इंसान के मुंह से उसका नाक उतर जाए और वो एक फॉर्म लेकर इधर उधर, मतलब इंसान की फॉर्म में इधर उधर घूमे फिरे। तो ये अब्सर्ड है, इरेशनल है, इलॉजिकल है, रियलिटी में ऐसा पॉसिबल नहीं। लेकिन दूसरी तरफ ये सोशल स्टेटस को भी रिप्रेजेंट करता है। इंसान अपनी ज़िंदगी में एक नाक ही लेकर फिरता है। कोवालोव के पास भी वो नाक ही था जो कि वो उसके सोशल स्टेटस को रिप्रेजेंट करता था। वो सोसाइटी में खुद को मेजर बुलाता था क्योंकि वो खुद को दूसरों से सुपीरियर समझता था, अपनी नाक दूसरों से ऊंची समझता था। जब नाक खत्म हो गई तो उसका स्टेटस भी खत्म हो गया। तो स्टेटस वापस हासिल करने के लिए वो नाक की तलाश में रहता है। तो ये दो चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है टाइटल, अब्सर्डिटी को और सोशल स्टेटस को। और यही दोनों थीम्स भी हैं इस स्टोरी के, अब्सर्डिटी एंड सोशल स्टेटस। तो अब्सर्डिटी को और सोशल स्टेटस को हम मेनली इस स्टोरी के अंदर देखते हैं, क्योंकि हमने शुरू में ही डिस्कस किया कि ये स्टोरी सेटायर है ऑन ब्यूरोक्रेटिक लाइफ, तो ये सोशल स्टेटस को रिप्रेजेंट करती है स्टोरी मेनली। तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।